अस्सलाम वालेकुम my YouTube family. तो कैसे हैं हम सब लोग? उम्मीद है सब लोग खैर खैरियत के साथ होंगे। आप देख रहे हैं Warda's kitchen और मैं हूं वरदा। तो आज हम बना रहे हैं dahibhaly और जिसकी बूंदी हम खुद घर में बनाएंगे। तो बहुत ही सिंपल और इजी सी रेसिपी है और सिर्फ तीन स्टेप हैं इसके। स्टेप बाय स्टेप आप फॉलो करें इसको तो आपकी ज़रूर बहुत अच्छे से बनकर रेडी होंगे। तो इसके इंग्रेडिएंट मैं आपको दिखा देती हूँ।
तो मैंने इधर दो कप में बेसन लिया है, मैदा नहीं लिया, बेसन लिया है। और ग्राम्स में देखे तो ढाई सौ ग्राम बेसन लिया।
नॉर्मल कप है और पानी ले लिया है, जितनी ज़रूरत पड़ेगी उतना लेंगे। वैसे हम मैंने यहाँ पर एक गिलास ले लिया पानी। एक चम्मच वन टीस्पून मैंने Ijwain ले लिया है, वन टीस्पून मैंने Salt ले लिया है और one and half teaspoon Zeera लिया है। तो अब ये तीनों चीज़ें इसमें डाल देंगे और एक दफ़ा ड्राई इंग्रेडिएंट को ही मिक्स कर लेंगे। और इसके देख सकते हैं अब साथ साथ इसमें पानी ऐड करना स्टार्ट कर देंगे। तो अभी मैं थोड़ा थोड़ा करके पानी डाल रही हूँ, बाद में देखते हैं कितना हमारा पानी बचेगा। तो इसका बिल्कुल लिक्विड बैटर नहीं बनाना, इसका थिक सा बैटर बनाना है। तो अभी मैंने हाफ कप पानी डाला था, फिर हाफ कप डालूँगी, थोड़ा सा पानी थोड़ा थोड़ा कर करके। तो मैंने यहाँ पर हाफ कप और डाल दिया, तो वन कप से ज़्यादा इसमें पानी चला गया था और इससे ज़्यादा मुझे और इसमें ज़रूरत नहीं है। तो आप लोग देख सकते हैं ये बैटर कैसे है, जितने इसके अंदर लम्स वगैरह हैं वो सब हम इसको ख़त्म कर देंगे। साथ साथ इसके ना अच्छे से आप लोगों ने स्मूथली इसको मिक्स करना है कि फुल आपका स्मूथ सा बैटर बन जाए बिल्कुल। और ये हमने बिल्कुल स्मूथ सा रेडी कर लिया। थोड़ा सा पानी और डलेगा क्योंकि अभी थोड़ी थिकनेस है। तो साथ साथ बहुत इसका पानी डालने के बाद ना बीट करेंगे अच्छे से। आप लोगों को सही लग नहीं रहा होगा लेकिन बिल्कुल सही ये फ्लफ हो गया। ये देख सकते हैं आप कितना फ्लफी सा बैटर है। इतनी थिक कंसिस्टेंसी ही रखनी है, ज़्यादा नहीं रखनी। तो ये देख लें बिल्कुल मैंने एक पिंच इसमें Baking soda ऐड कर दिया है, बिल्कुल एक पिंच। ये देखें वो भी इसमें डाल देंगे और मिक्स कर देंगे। Baking soda डाल के बिल्कुल मैंने लाइटली हैंड से मैंने इसको मिक्स करना है, ज़्यादा आप लोगों ने स्पीड में मिक्स नहीं करना तो ये वरना इसका बेकिंग सोडे का रिएक्ट ख़त्म हो जाएगा। और इससे पहले ना मैंने घी गर्म होने रख दिया था क्योंकि जो Baking soda हम डाल देते हैं ना वो फिर रिएक्ट करना फ़ौरन फ़ौरन स्टार्ट हो जाता है। तो इससे पहले वो ज़्यादा रिएक्ट इसी में कर ले तो पक के रिएक्ट ना करे, तो इस वजह से पहले डाल लीजिए, आप लोग बाद में डालिएगा बिल्कुल लास्ट टाइम जब आप डालने लगे। तो मैंने एक तरीका ये भी हो सकता है कि आप लोग ऐसे चम्मच से डाल दें, दूसरा आप हाथ से ऐसे लेके फिर भी डाल सकते हैं।
ये देखिए छोटे छोटे से। वैसे तो बहुत छोटे साइज़ की बूंदी होती है, लेकिन मैंने थोड़े बड़े साइज़ की बनाई थी, मैंने बहुत छोटी नहीं बनाई थी। बहुत छोटी सी बनती नहीं है। तो ये बड़े साइज़ की भी सही रहती है। और ये ना बहुत अच्छे से बनकर रेडी होते हैं, ये बहुत ज़बरदस्त रहते हैं। आम बूंदी जो हम लेते हैं ना, उससे ज़्यादा अच्छी ये वाली बूंदी घर की रेडी रहती है, अच्छी रहती है। और बिल्कुल ऐसे मिक्स करते हुए अब दोनों साइडों से इसको अच्छे से हल्की बिल्कुल आपने ना फ्लेम को बिल्कुल आहिस्ता कर देना है, स्लो, लो मीडियम फ्लेम पे ना आपने इसको पकाना है, क्योंकि इसके अंदर गुठली भी बन सकती है। तो गुठली ना बने इस वजह से बिल्कुल लो मीडियम फ्लेम पे आपने इसको पकाना है। गोल्डन होने तक कैमरे में इतने अच्छे गोल्डन कैच नहीं हो पा रहे जितने अच्छे गोल्डन रेडी हुए हैं। इसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ कि ये कितनी हार्ड और कितनी सॉफ्ट है। तो ये एक बैच मैंने निकाल लिया है और दूसरा बैच मैं इसी तरह डाल दूँगी। अब दूसरा बैच डल गया है और ये देखिए कैसे ये बबल से ऊपर आ रही है और ख़ुद कितनी ज़्यादा फूली है। मैंने तो थोड़ी सी बिल्कुल डालती। ये देखिए ये सॉफ्ट है और इसके अंदर कोई गुठली नहीं बनी है। ये देख सकते हैं आप सारी। ये फर्स्ट बैच अब सेकंड बैच भी फ्राई होगा। जब ये सारे बैच फ्राई हो जाएंगे फिर मैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ चलते हैं। तो जी ये मेरे सारे रेडी हो गए हैं, अच्छे से गोल्डन से रेडी हुए हैं, देख सकते हैं आप लोग। और ये मेरे दो कप से कितने सारे बनकर रेडी हो गए हैं। और ये मैंने पानी लिया है, नॉर्मल पानी है, रूम टेम्परेचर पे, कोई गर्म नहीं किया, कोई वो नहीं, ठंडा नहीं है। सिर्फ पल नॉर्मल पानी में आपने इसको डाल देना है और डाल के आप लोग 10 से 15 मिनट इसको सोक करवा लें। और साथ ये जो Sabut dhaniya और Zeera होता है ना, इसको ये स्पेशल ऊपर से डलता है दही भल्लों के ऊपर ना, तो इसको अच्छे से भून के आप लोगों ने तवे पे जैसे Zeera भूनते हैं ना, वैसे ही आप लोगों ने इसको करना है, रोस्ट कर लेना है अच्छे से। और ये मैंने रोस्ट कर रही हूँ, उसके बाद मैं फिर इसको साइड पे निकाल लूँगी जब ठंडा करके, तो फिर इसको हाथों से मसल के फिर डालते हैं इसको। तो ये मैंने रोस्ट कर लिया है और ये अब इतनी इजीली वो हो रहा है ना, यूँ यूँ बिल्कुल हाफ हाफ हो जा रहा है खुद ही। तो सेकंड स्टेप हमारा ये है कि हम बनाने लगे हैं ग्रीन चटनी जो कि दही भल्लों में डलती है। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे चार हरी मिर्चें लेनी हैं, दो लहसुन के क्लोव्स लेनी हैं, हाफ़ टी स्पून Salt है, हाफ़ टी स्पून Zeera है, चार इधर साबुत गोल मिर्चें हैं और धनिया, ये देख सकते हैं आप इतनी क्वांटिटी में। तो बस अब इसको ब्लेंड कर लेते हैं और ब्लेंड करके आपको दिखाते हैं। तो ये हमारी ब्लेंड हो गई है, तो इसको प्लेटर में निकालते हैं और बाकी दिखाते हैं। तो ये Dahi आप देख सकते हैं, ये चटनी भी हमारी रेडी है, प्याज भी हमने स्लाइस कर ली है, Green chillies थोड़ी सी चॉप कर ली हैं, साथ Dahi है।
और दही को अब अच्छे से मिक्स कर लेंगे या चम्मच से मिक्स कर लेंगे या वैसे सिंपल वैसे ही हो जाते या दही देख सकते हैं, ये बिल्कुल गाढ़ा गाढ़ा दही है, इसमें पानी ज़्यादा नहीं है, पानी वाला दही नहीं है, गाढ़ा गाढ़ा दही है। इस वजह से मुझे ऐसे तोड़ना पड़ रहा है। साथ हम इसमें चटनी ऐड कर लेंगे। अभी थोड़ी थोड़ी करके डालूँगी, ज़्यादा एकदम से नहीं डालनी, क्योंकि चटनी भी स्पाइसी हो जाएगी और बाद में भी स्पाइसी जाते रहेंगे। अब इसको मिक्स कर लेते हैं और ये मिक्स हो गई है। थोड़ा सा मैंने ना इसमें बिल्कुल थोड़ा सा हाफ़ कप से भी थोड़ा, यानी कि क्वार्टर कप मैंने इसमें पानी डाल दिया था। और ये Salt मैंने हाफ़ टी स्पून से थोड़ा सा ज़्यादा मैंने Salt डाल दिया था। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, अपनी क्वान्टिटी के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। ये देखिए, इसकी जो दही होती है थोड़ी सी पतली होती है, लेकिन इतनी पतली नहीं रखनी। जैसी दही थी इसमें सिर्फ, यानी कि मैंने ली थी हाफ़ के जी और वन कप और, हाफ़ के जी के साथ वन कप मैंने दही और ले ली थी। और तीन पाव के करीब मैंने दही ली थी, उसमें मैंने हाँ क्वार्टर कप पानी डाल दिया था। उसके बाद मैंने वन टेबल स्पून भर के मैंने इसमें Chat masala डाल दिया और हाफ़ टी स्पून से थोड़ा सा ज़्यादा मैंने नमक डाला था और वन टेबल स्पून मैंने चटनी और डाल दी इसमें। मज़ीद ज़्यादा आप इसमें कोई भी स्पाइसेस मत ऐड कीजिएगा। ऊपर से Chat masala जो लोग बहुत ज़्यादा स्पाइसी खाना पसंद करते हैं, वैसे ये स्पाइसी थे ज़्यादा, जो और बहुत ज़्यादा स्पाइसी खाना पसंद करते हैं वो लोग और डाल सकते हैं। और ये Sabut dhaniya और Zeera एक दफ़ा मैंने फिर हाथ से क्रश करके थोड़ा सा भी डाल दिया, थोड़ा मैं ऊपर डाल दूँगी। और ये हर दफ़ा फ्रेश भून के ही डलता है, ऐसे नहीं रखा हुआ आप मसलें और डाल दें, क्योंकि फिर उसकी वैसी फ्रेगनेंस नहीं आती जैसी और आनी चाहिए। तो जी सब चीज़ें हमारी रेडी हैं। हमारी ये दही के जो अंदर भल्ले बनाए थे, बूंदियाँ बनाई थी, उनको भी मैंने अच्छे से स्क्वीज़ कर लिया है। और अब इसको ऐसे प्लेटर रेडी कर लें जैसे भी आपको प्यारा लगता है। मैं कुछ मैं ऐसे करने लगी हूँ, बाकी जितना प्यारा आपको लगता है, जैसे आप इसको अच्छे से डेकोरेट कर सकते हो, प्लेटर सर्व कर सकते हो, वैसे आप कर लो। साथ ऊपर से Green chillies थोड़ी सी डाल दो, प्याज डाल दी, चटनी डाली और थोड़ी सी चटनी अब डाल दूँगी, थोड़ी सी दही के बाद ऊपर से थोड़ी सी डाल दूँगी। तो ये बहुत ही अच्छे से बनकर रेडी हुए थे, बहुत मज़े के थे। और आप लोग देख सकते हैं, इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और बताइएगा आप लोगों के कैसे बने। ऐसे लेयर्स में भी आप लेयर भी बना सकते हैं, जैसे मैंने बूंदी की लेयर लगाई है, आप लोग ऐसे लेयर भी लगा सकते हैं या बीच में मिक्स करके भी आप इसके यूज़ कर सकते हैं। प्लेटर बनाने, प्लेटर मैंने बनाया है, आप लोग यानी कि सारा कुछ दही के बीच में मिक्स करके तो फिर भी आप लोग ले सकते हैं, जैसे dahibhaly हम आम घर में बनाते हैं वैसे। ऊपर से थोड़ी सी चटनी डाल लें, जैसी डेकोरेशन आपको पसंद है वैसी कर लें।
थोड़ा सा Sabut dhaniya और Zeera ऊपर से क्रश किया हुआ, तो उससे भी टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो ये हमारे dahibhaly फाइनल लुक है। थोड़ा सा Chat masala. तो जी ये रेडी हो गए हैं बन कर के और बहुत ही यम्मी से रेडी हुए हैं। आप लोग भी ज़रूर ट्राई करिएगा अपने घर में और बताइएगा कि आपने मेरी रेसिपी से कितने अच्छे आप लोग के बने। आप लोग को रेसिपी अच्छी लगी कि नहीं लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। चैनल पे न्यू हैं तो सब्सक्राइब कर दें और वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक भी कर दें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और ये देख सकते हैं आप dahibhaly मैं क्लोज़ करके ले रही हूँ, इसलिए आप लोग को बहुत बड़ा साइज़ की बूंदी नज़र आ रही होगी, लेकिन इतनी बड़े साइज़ की नहीं थी। जो नॉर्मल बूंदी होती है ना, उससे थोड़े से बड़े साइज़ की बूंदी होगी। और सैलड में कुछ लोग dahibhalloं में सैलड पसंद करते हैं, यानी कि बंद गोभी वगैरह भी डालना पसंद करते हैं, तो वो अगर आप डालना चाहें तो डाल लें। इधर नहीं पसंद, हम, हम हमारे घर में नहीं पसंद करते इसलिए नहीं डाली। तो जी अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़, बाय।